तो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel ExamOri पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम बात करेंगे Allahabad High Court APS से जुड़ी हुई कुछ बातें। दोस्तों, जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि इस बार के एग्ज़ाम में काफ़ी स्टूडेंट्स को परेशानियां झेलने को मिली थी। सबसे ज़्यादा जो परेशानी मिली थी उनको टाइपिंग टेस्ट में मिली थी। तो दोस्तों, ये सारी चीज़ों, सारे फैक्टर्स के बारे में हम बात करेंगे और लास्ट में कट ऑफ के बारे में बात करेंगे और ये भी बताएंगे कि इस बार का जो कट ऑफ है वो कम जाएगा और कम जाने के पीछे का सबसे बड़ा रीज़न और कितने सारे फैक्टर्स कम जा, इस कट ऑफ को कम जाने के लिए अफेक्ट करेंगे। इन सारी पहलुओं पे हम एक एक करके बात करेंगे। वीडियो तक, वीडियो में अंत तक बने रहिएगा, आपकी सारी डाउट क्लियर हो जाएंगी। दोस्तों, जो लोग अब तक हमसे नहीं जुड़े हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके हमसे जुड़ जाएं। आपको स्टेनो और हाई कोर्ट और यूपी यूपी में जितने भी एग्ज़ाम्स हैं उससे रिलेटेड जितनी भी जानकारी हैं हम आपको प्रोवाइड कराते रहेंगे। उम्मीद है दोस्तों आप हमसे जुड़ जाएंगे। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे कि आपके एग्ज़ाम की पैटर्न, थोड़ा सा एक ओवरव्यू ले लेते हैं, उसके बाद हम चीज़ों को डिस्कस करेंगे। आप सबको पता ही है कि आपका जो एग्ज़ाम है उसमें वन फिफ्टी का जो आपका रिटन टेस्ट, मतलब रिटन एग्जामिनेशन हुआ था, वन फिफ्टी मार्क्स के आपके रिटन एग्जामिनेशन हुए थे और उसके साथ साथ आपके उसमें फिफ्टी मार्क्स का आपका स्किल टेस्ट हुआ था। फिफ्टी मार्क्स मार्क्स का आपका स्किल टेस्ट हुआ था। Skill test in the sense कि आपका जो स्टेनो पिटमैन बुक से आई थी और उसके साथ साथ आपका फिफ्टी मार्क्स का और क्या हुआ था, आपका फिफ्टी मार्क्स का आपका टाइपिंग टेस्ट हुआ था, आपका फिफ्टी मार्क्स का टाइपिंग टेस्ट हुआ था। तो ओवरऑल अगर इसकी हम बात करें तो आपका ओवरऑल जो पेपर गया था वो ढाई सौ मार्क्स के हुए थे। लेकिन अब इनमें इनमें क्या चीज़ें हुई थी, हम सारी चीज़ों को एक एक करके तोड़ के अलग-अलग देखते हैं। सबसे बात, सबसे पहले अगर हम रिटन टेस्ट की बात करें तो रिटन टेस्ट में आपकी जो वन फिफ्टी मार्क्स के आपके क्वेश्चंस आए थे, इस, इसमें क्या था कि आपका पच्चीस मार्क्स का रीजनिंग और मैथ्स मिला के था, बाकी सब आपके जीएस सेक्शन थे। बाकी सब आपका क्या था, जीएस सेक्शन था। तो लोग, बहुत लोग कह रहे हैं कि जीएस काफ़ी इजी आई थी तो मेरा जो मार्क्स है वो काफ़ी ज़्यादा आ जाए, ज़्यादा आएगा। लेकिन दोस्तों ऐसा कुछ नहीं होगा। आप सभी ने अभी हाल ही में एक एग्ज़ाम दिया था यूपी पेट का, उसमें आपने अपने जीएस का स्तर को चेक किया था। उसमें हालांकि जीएस काफ़ी अच्छा, मतलब ईजी आया था, तब भी लोगों के मार्क्स तो जो थे वो काफ़ी कम आए। तो इससे आप एक अंदाज़ा लगा सकते हैं। तो जीएस में कभी भी आप श्योर नहीं हो सकते, ठीक है, चाहे पेपर कितना भी ईजी आ जाए। हाँ, साठ पैंसठ परसेंट आप श्योर ज़रूर रहेंगे, लेकिन उसके ऊपर श्योर बड़ी मुश्किल होती है, वो तो ये रिज़ल्ट आने के बाद ही पता चलता है। तो सबसे बड़ा जो फैक्टर एक आ, मतलब करेगा वो होगा कि इसमें जीएस के नंबर ऑफ़ क्वेश्चंस ज़्यादा आने मतलब आया है, ठीक है। तो पहला फैक्टर आपको पता चल गया कि रिटन टेस्ट में जीएस का सबसे नंबर ऑफ़ क्वेश्चंस ज़्यादा आने का, ठीक है। अब हम दूसरे पहलू पे बात करेंगे। तो दूसरा जो फैक्टर हमारा अफेक्ट करेगा कट ऑफ को कम जाने का, पहला फैक्टर आपको जीएस का नंबर ऑफ़ क्वेश्चन ज़्यादा होना हो गया, ठीक है। दूसरा फैक्टर की अगर हम बात करें तो ये करेगा हमारा कि सारे मतलब जो तीनों एग्ज़ाम हमारे हुए, मतलब skill, sorry written test, skill test और आपके टाइपिंग स्किल टेस्ट, जो तीनों एग्ज़ाम हुए ये एक साथ हो गए। ये क्या हो गए, एक साथ करा दिए गए। तो इससे क्या होता है कि बच्चों के अंदर नर्वसनेस, अ, अपने आप आ जाती है, ठीक है, कि तीनों एग्ज़ाम साथ है तो मतलब हर एक मतलब दस मिनट के पंद्रह मिनट के गैप के बाद फिर दूसरा एग्ज़ाम, फिर पंद्रह मिनट के गैप के बाद तीसरा एग्ज़ाम। तो इससे क्या होता है कि काफ़ी बच्चों में एक, अ, जो मतलब ये एक हिंड्रेंस क्रिएट करता है आपके मार्क्स को मतलब मत-, मार्क्स लाने में, ठीक है। तो ये एक छोटा सा फैक्टर है, लेकिन फिर भी ये, ये फैक्टर है जो काफ़ी हद तक मतलब प्रभावित करता है मार्क्स को कम करने में, ठीक है। और अब हम बात करेंगे तीसरा और सबसे अहम फैक्टर की। चलिए, जो तीसरा और सबसे अहम फैक्टर है वो है आपका टाइपिंग का। वो किसका है आपका? टाइपिंग का। दोस्तों आप सबको पता होगा कि टाइपिंग टेस्ट में आप बहुत सारे, बहुत सारे कह सकते हैं हम 80 टू 90 परसेंट बच्चे, हम कह सकते हैं 80 परसेंट या 70 टू 80 परसेंट बच्चे 25 मार्क्स लाने में उनकी हालत ख़राब हो गई। क्यों ऐसा क्यों हुआ? इसका ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि हम आपको बता देते हैं। देखिए, 70 टू 80 परसेंट बच्चे 25 मार्क्स लाने के लिए क्यों तरस रहे हैं, क्यों? इसका रीज़न ये था कि उन्होंने सबसे पहले तो आपको जितने कंट्रोल की कंट्रोल की थी वो उसको लॉक कर दिया था। जैसे आप control E, control L, control R और कंट्रोल जे, ये सारे फंक्शंस आप जो है कि वहाँ पे अप्लाई नहीं कर सकते थे। इसकी जगह पे आपको वहाँ पे एक टूल बार ऐसे करके टूल बार दिया गया था। इस टूल बार में आपको जैसे, अ, मतलब अलग-अलग सेक्शन इन्होंने बना दिए थे, उसमें जैसे यहाँ पे बोल्ड का दे दिया था, यहाँ पे आपका इटैलिक का दे दिया था, यहाँ पे लेफ्ट अलाइनमेंट, यहाँ पे राइट अलाइनमेंट, यहाँ पे मिडिल अलाइनमेंट, ऐसे करके यहाँ पे ऐसे ऐसे करके अलग-अलग टूल बार आपको दे दिया था। तो जैसे अगर आपको कोई लाइन यहाँ पे नीचे लिखनी है तो आप इस टूल बार का यूज़ करते हो, ठीक है। अ, एक मिनट, जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे अगर आपको कोई जैसे यहाँ पे बोल्ड करना है तो आप यहाँ पे टूल बार का यूज़ कर रहे हो, तो उसमें क्या हो रहा है कि आपकी जो बोल्ड है वो प्रेस ही नहीं हो रहा है, वो चार पांच बार प्रेस करने के बाद तब जाके कहीं हो रहा है। फिर नेक्स्ट लाइन आप जब, अ, नॉर्मल करके मतलब उसे लिख रहे हो तब भी वो बोल्ड में ही लिख, लिख रहा है। तो ये वजह क्या थी कि इससे बच्चे काफ़ी जो घबरा गए और घबरा गए। अब आपको पता ही है कि हम जो स्किल टेस्ट था ये क-, मतलब काफ़ी एक, अ, डिफ़िकल्ट टेस्ट इसको कह सकते हैं, क्योंकि ये इसमें फॉर्मेटिंग काफ़ी अच्छी खासी आती है, तो इसमें अच्छे अच्छे बच्चों की मतलब, अ, वो पेपर ख़राब जाने की संभावना होती है। तो अब उसमें भी आप इतना बड़ा हिंड्रेंस क्रिएट कर दोगे कि आपका मतलब, म, जो टूल बार है वो वर्क ही नहीं कर रहा है प्रॉपरली, आपका सर्वर ही मतलब सही से वर्क नहीं कर रहा है, तो वो बच्चा घबराएगा नहीं तो क्या करेगा, और घबराने की वजह से उसका और ख़राब चला जाता है। तो सबसे बड़ी बात तो आपने अपना टूल ही ख़राब दिया, ख़राब दिया इन द सेंस आपका सर्वर ख़राब था, ऊपर से बच्चों को मतलब बच्चे घबरा भी गए इसकी वजह से। अब वो पंद्रह मिनट में क्या टाइपिंग करेंगे आप बताइए। कितने बच्चे तो अगर टाइपिंग कर भी लिए तो वो सही से मतलब बोल्ड इटैलिक और मतलब जो चीज़ करना था left middle alignment, left right alignment, ये सारी चीज़ें वो सही से कर ही नहीं पाए। जैसे वो मैटर तो कर दिए कि चलो हम चार सौ मैटर कर दिए, लेकिन वो क्या कि ये फॉर्मेटिंग ही सही से नहीं कर पाए, तो उनसे उनका मार्क्स कट जाएगा।
तो इतनी ये जो फैक्टर, ये जो लास्ट वाला फैक्टर था, तीसरा टाइपिंग वाला फैक्टर, ये काफ़ी हद तक बच्चों, और ये एक, एक, एक सेंटर की बात नहीं, ये हर एक सेंटर हर एक डिस्ट्रिक्ट में जित, मतलब जितनी जगह लखनऊ हो गया आपका, बनारस हो गया आपका, और जैसे गाज़ियाबाद करके एक सेक्टर, मतलब ऐसे ऐसे जहाँ जहाँ सेंटर बनाया था वहाँ वहाँ हर जगह का यहाँ पे यही हाल था। तो ये सबसे बड़ा फैक्टर है जो कि मेरिट को कम करने का, का, कम करने का कारण बनेगा, ठीक है। अब चलिए हम एक्सपेक्टेड कट ऑफ के बारे में जान लेते हैं कि कितनी कट ऑफ जानती जा सकती है। उससे पहले हम क्या करेंगे कि एक, एक एवरेज हम मार्क्स थोड़ा कैलकुलेट करके देखते हैं कि कितना बच्चों के आ सकते हैं, ठीक है। उसके बाद हम एक्सपेक्टेड कट ऑफ के बारे में बात करेंगे। आप एक चीज़ जानिए, जो जीएस का सेक्शन है इसमें आप बहुत सारे, बहुत कितना भी मतलब जीएस ईजी आ जाए, आप 60 से 70 परसेंट से ज़्यादा बड़ी कम चांस होता है कि बच्चे यहाँ पे आ, कर सकते हैं, ठीक है। अगर हम 60 परसेंट बात करें, अगर हम डेढ़ सौ का, अगर हम डेढ़ सौ का 60 परसेंट निकालें तो जानते हैं कितना जाएगा, ये जाएगा 90 क्वेश्चन, यानी डेढ़ सौ में 90 क्वेश्चन एक एवरेज बच्चा अटेम्प्ट करता है, ठीक है। अगर थोड़ा सा होशियार बच्चा है, थोड़ा सा ठीक ठाक या कह सकते हैं कि बेस्ट बच्चा है, वो क्या करता है, सत्तर परसेंट अटेम्प्ट करता है। एक दो, एक परसेंट या एक परसेंट से भी कम ऐसे बच्चे होते हैं कि जो कि उनका जीएस अस्सी परसेंट तक अच्छा जाता है, लेकिन जो बाकी बच्चे होते हैं वो सत्तर से और साठ परसेंट के बीच में रहते हैं। तो अगर हम डेढ़ सौ का, एक मिनट आप यहाँ पे देखिए, अगर हम डेढ़ सौ का सत्तर परसेंट निकालते हैं तो ये जाएगा पंद्रह से एक सौ पाँच। तो क्या होता है बच्चों कि जो मोस्टली बच्चे होते हैं वो क्या करते हैं, जिनको मतलब मेरिट में आना है तो वो तो वो नब्बे परसेंट वाले ही आएंगे, या फिर अगर हम कह सकते हैं तो नब्बे से एक सौ पाँच परसेंट, एक सौ पाँच नंबर के बीच वाले आएंगे। मतलब ये अभी जीएस की बात चल रही है, डेढ़ सौ नंबर, डेढ़ सौ नंबर में से बात चल रही है ना, आप पूरा मत समझिए इसको, ये डेढ़ सौ नंबर में नब्बे और एक सौ पाँच की बात चल रही है। तो इनके बीच वाले ही बच्चे यहाँ पे क्या करेंगे, लाइक करेंगे, जो कि मेरिट में अपनी जगह बनाएंगे प्री निकालने में, ठीक है। तो अगर हम एक एवरेज बात करें, अगर 95 अगर हम ले लेते हैं एक एवरेज मार्क्स, वैसे तो 95 नहीं होगा, 90 ही होगा। तो चलिए अगर हम 95 ले लेते हैं, एक एवरेज अगर हम बात करें 95, ठीक है। अगर हम स्किल टेस्ट में 45 ऐड कर लेते हैं, स्किल टेस्ट मतलब कि आपका जो पिटमैन वाला टेस्ट है, बुक वाली, ठीक, इसमें 45 अगर कर लेते हैं। इसके साथ साथ अगर हम, अगर हम स्किल जो क्वालिफाई मतलब जो लोग बच्चे स्किल दिए, मतलब टाइपिंग स्किल वाली बात करें तो इसमें अगर हम बात करें तो मान लेते हैं अगर 25 से 30 नंबर इसमें ले लीजिए, चलिए 30 नंबर ले लीजिए, ठीक है, मैक्सिमम हम सारी चीज़ें मैक्सिमम मैक्सिमम लेके चलते हैं, तब देखते हैं कि कट ऑफ क्या जाती है। क्योंकि 30 बहुत ज़्यादा ज़्यादा अगर बच्चा किया होगा तो 35 40, क्योंकि 400 मैटर टाइप ही करना सबसे बड़ी बात हो गई थी, वो भी सही फॉर्मेटिंग के साथ। बहुत बच्चे 400 से ज़्यादा भी किए होंगे लेकिन उनकी फॉर्मेटिंग कहीं ना कहीं गड़बड़ हो रही होगी। अब 1-2 परसेंट जो एक्सेप्शन है उनकी बात छोड़ दी जाए तो, नहीं तो 30 लाने में बड़ी मुश्किल हो जाएगी भाई टाइपिंग में, ठीक है। तो अगर हम इसको जोड़ लेते हैं तो ये कितना होता है, तो ये होता है 0 और, अ, सोलह, एक सौ सत्तर अगर आप इसे ऐड करेंगे तो ये कितना बनेगा, एक मिनट, एक सौ अस्सी बन रहा है ये, नौ चार तेरह तीन सत्रह और एक अट्ठारह, ये एक सौ अस्सी बन रहा है, ठीक है। ये आपका कितना बन रहा है, एक सौ अस्सी। और एक सौ अस्सी जो ये है, ये आप समझ सकते हैं कि मतलब काफ़ी मेहनत करने के बाद, मतलब काफ़ी एक ठीक ठाक स्कोर है, मतलब एक कंपटीशन लेवल, मतलब एग्ज़ाम क्वालिफाई करने लेवल का ये टेस्ट है। इतने मतलब अगर इतना बच्चों का आएगा तो वही एग्ज़ाम को यहाँ पे क्रैक करेंगे, ठीक है। तो ये एक काफ़ी अच्छा स्कोर है यहाँ पे, ठीक है। तो अगर हम जनरल की मेरिट की बात करें तो सबसे तो सब जनरल की जो मेरिट लगेगी वहीं पे आके लग जाएगी, कहाँ पे, एक सौ अस्सी पे। तो चलिए अब हम एक्सपेक्टेड कट ऑफ के बारे में बात कर लेते हैं, ठीक है। दोस्तों ये अगर एनालिसिस आपको पसंद आएगी तो वीडियो, वीडियो को शेयर करिए दोस्तों के साथ, लाइक करिएगा, कमेंट सेक्शन में अपनी राय दीजिएगा। अगर कोई जानकारी आपको और चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा। और सबसे बड़ी बात कि आप जो लोग अभी तक नहीं जुड़ पाए हैं वो लोग प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके हमसे जुड़ जाइए, क्योंकि आपके स्टेनो से रिलेटेड या फिर और भी जो अदर्स एग्जाम हैं उनसे सारी जानकारी आपको उपलब्ध कराएंगे, सारी एनालिसिस आपको करेंगे और समय आने पर आपके लिए कोर्स भी यहाँ पे लॉन्च किया जाएगा। तो दो जो दोस्त हमसे नहीं जुड़ पाए वो प्लीज़ यहाँ पे जुड़ जाएं, ठीक है। चलिए अब हम एक्सपेक्टेड कट ऑफ के बारे में यहाँ पे बात कर लेते हैं। एक्सपेक्टेड कट ऑफ के बारे में बात कर लेते हैं, ठीक है, कि आपकी एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या जाएंगी। अगर हम बात कर लेते हैं जनरल की, तो जनरल की अभी हमने एनालिसिस किया तो जो मेरिट यहाँ पे जनरल की लग रही है, तो जो जनरल की मेरिट जाएगी वो जाएगी 175 से लेके 180, ठीक है। जो जनरल की मेरिट जाएगी 175 से लेके 180 के बीच में आपकी जनरल की मेरिट रहेगी, ठीक है। अब हम बात करेंगे ओबीसी की। ये अभी मेल की बात हो रही है, ठीक है, ये अभी किसकी बात हो रही है, मेल की बात हो रही है। अब हम बात करेंगे ओबीसी की। अगर हम मेल में जनरल की हमने बात कर ली है, अब हम मेल में ओबीसी की, अब ये पूरा मेल का सीरीज चलेगा, तो मेल में ओबीसी की अगर हम बात करें तो इनकी जो कट ऑफ जाएगी वो आपकी 170 से लेके 175 के बीच में रहेगी, ठीक है। ये आपकी ओबीसी की कट ऑफ है। अगर हम बात करें ईडब्ल्यूएस की भी ओबीसी की इक्विवेलेंट ही जाती है। अब हम बात करें अगर एससी की, एससी की जो कट ऑफ है वो आपकी जो जाएगी वो जाएगी 165 से लेके 172 के बीच में, ठीक है। ये ओबीसी की कट ऑफ है। अगर सॉरी ये एससी की कट ऑफ है। अगर हम बात करें एसटी की कट ऑफ के बारे में, एसटी की कट ऑफ के बारे में, तो इनकी जो कट ऑफ जाएगी वो कहीं ना कहीं एक सौ बासठ से लेके एक सौ सड़सठ के बीच में जाएगी। एक सौ बासठ से लेके एक सौ सड़सठ के बीच में एसटी की कट ऑफ जाएगी। ठीक है, इतनी बातें तो आपकी हो गई। और अगर हम वुमेन कैटेगरी की बात करें, वुमेन कैटेगरी की बात करें तो वुमेन की जो कट ऑफ जाएगी वो जाएगी, वुमेन कैटेगरी की कट ऑफ वो एक सौ पैंसठ से लेके एक सौ सत्तर के बीच में यहाँ पे आपकी प्रीलिम्स की कट ऑफ ढाई सौ में इतनी जाएगी। ठीक है, इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी। मुझे लगता है कि दोस्तों जो लोग अभी तक हमसे नहीं जुड़े हैं प्लीज़ जुड़ जाएं। वीडियो अगर आपको पसंद आई तो दोस्तों में शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, सत श्री अकाल।